Skp7news बाढ़ अपराध की योजना बना रहे देशी कट्टा एवं जिंदा कारतूस के साथ दो बदमाश गिरफ्तार। बाढ़ अनुमंडल के मोकामा इलाके में लगातार बढ़ रहे अपराधों के बीच पुलिस सक्रियता बढ़ा दी गई है। इसी क्रम में वरीय पदाधिकारियों के निर्देश पर सभी थानाक्षेत्रों में गहन गश्ती और जांच अभियान जारी है। इस दौरान आज मंगलवार दिन के 11 से 12 बजे के बीच अपराध की योजना बना रहे दो बदमाशों को हाथीदह थानाध्यक्ष मो.शोएब अख्तर और उनकी टीम ने धर दबोचा। बदमाशों के पास से एक देशी कट्टा, चार जिंदा कारतूस और मोबाइल फोन बरामद किए गए हैं। हाल ही में हुए दो गृह भेदन के मामले में भी गिरफ्तार बदमाशों से पूछताछ की जा रही है। गिरफ्तार बदमाशों की पहचान लखीसराय जिला अंतर्गत बड़हिया थाना के जैतपुर निवासी राजीव कुमार 20 वर्ष, पिता बिरजू महतो तथा छोटू कुमार 21 वर्ष, पिता रंजय सिंह के रूप में की गई है। बड़हिया पुलिस भी हाथीदह आकर बड़हिया थाना क्षेत्र में हुए कई गृहभेदन के मामले में गिरफ्तार बदमाशों से पूछताछ की। बढ़ते अपराध के बीच पुलिस के लिए ये बड़ी सफलता मानी जा रही है। दरअसल पुलिस ये जानने की कोशिश में है कि हाथीदह और बड़हिया थाना क्षेत्र में हुए गृह भेदन के लगभग आधे दर्जन मामलों से इन बदमाशों का कोई कनेक्शन तो नहीं है। बाढ़ से अनिल कुमार की रिपोर्ट।